हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल riddhiboutique में। फ्रेंड्स, आज हम वर्क वाले ब्लाउज में नेक डिजाइन बनाने वाले हैं, तो इसके लिए हमने बैक पार्ट की कटिंग करके रखी हुई है। बोट नेक के हिसाब से कटा है ये, तो इसकी लेंथ है यहाँ पर पंद्रह, इसमें एक इंच प्लस करके हमने सोलह इंच की मार्जिन ली है। शोल्डर का हाफ लिया है आठ इंच, आर्मो लिए हैं हमने यहाँ पर सात इंच पर। चेस्ट साइज हमारा है साढ़े नौ इंच प्लस डेढ़ इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन। कमर का फोर्थ पार्ट है यहाँ पर हमारा आठ इंच प्लस ढाई इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन। इस तरीके से हमने बैक पार्ट की कटिंग करके रखी हुई है। अब यहाँ पर ये हमारा वेलवेट का कपड़ा है जिसमें ऑलरेडी वर्क दिया हुआ है बोटनेक के हिसाब से। अब इसे हमें कैसे तैयार करना है, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले वर्क का सेंटर पार्ट पकड़ेंगे, उसके बाद इसे दो फोल्ड इस तरीके से कर लेना है। फिर हमने जो बैक पार्ट कट करके रखा हुआ था उसे हमें अच्छे तरीके से जमा कर लेना है इस तरीके से, और एक्स्ट्रा आधा से एक इंच की मार्जिन पर इसे कट कर देना है। तो यहाँ पर हमारा वेलवेट का पीस भी कट हो चुका है। अब हम इसे रेडी कैसे करेंगे, तो देखिए जो हमारा वर्क दिया है ना गाइस, उसका हमें अच्छे तरीके से सेंटर पार्ट लेना है, ठीक है। उसके ऊपर हमें अस्तर को रख लेना है, सीधे साइड के ऊपर हमें अस्तर को लेना है क्योंकि हम गले को पहले पलट लेंगे। तो इस तरीके से अच्छे से सेट करते हुए हमें अस्तर को जमा लेना है। नेक को आपको अच्छे से मिला लेना है कि सेंटर पॉइंट मिल रहा है या नहीं, इस तरीके से पिनअप कर लेंगे पहले। उसके बाद सबसे पहले हमें नेक पर स्टिच लगानी है। तो नेक पर स्टिच लगाने के लिए वर्क के बिल्कुल साइड से हमें स्टिच लगानी है। आपको अच्छे तरीके से पहले वर्क को सेट कर लेना है। जैसे पाउडी में वर्क सेट नहीं हो पा रहा है तो थोड़ा सा उसके साइड से सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से नेक जो हमारा दिया हुआ था उसी के हिसाब से हमें स्टिच लगानी है। अब उसके बाद हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। यहाँ पर हमने वर्क के बाजू में स्टिच लगा दी है। अब दो पॉइंट की मार्जिन छोड़ते हुए हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। अंदर पे छोटे छोटे कट लगा देंगे। उसके बाद पिन को रिमूव कर लेना है। अब हमें अस्तर पर जमाव सिलाई लगानी है जिससे कि हमारा अस्तर बाहर की तरफ ना आए, पूरा अच्छे तरीके से अंदर पलट जाए। तो यहाँ पर हमने जमाव सिलाई लगा ली है। अब हम वर्क पर स्टिच नहीं लगा सकते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना है, नेक को अच्छे से जमा लेना है और उसके बाद इसे पिन अप कर लेना है। पूरा अच्छे से कपड़े को सेट करते हुए हमें लेना है। उसके बाद पूरी चारों तरफ से स्टिच लगा देनी है। अगर आपको इस तरीके के वर्क वाले ब्लाउज बनाने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मैंने इसके लिए ऑलरेडी अपने चैनल पर वीडियो अपलोड कर दिए हैं, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो देखिए, हर बार आपको जब भी स्टिच लगानी है तो कपड़े को अच्छे से सेट करना है जिससे कि हमारा सेंटर इधर उधर ना जाए। उसके बाद चारों तरफ स्टिच लगा लेनी है।
स्टिच लगाने के बाद अब जो भी हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था उसे हमें छांट लेना है। यानी कपड़े में जो हमने अस्तर परफेक्ट कट किया हुआ था, पहले आपको चेक कर लेना है कहीं पे भी झोल वगैरह तो नहीं आया है, और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेना है। बहुत ही आसान तरीका होता है गाइस इस तरीके से नेक बनाने का। आपको इसी तरीके से अगर नेक बनाने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर हमारा पूरा एक्स्ट्रा कपड़ा कट हो चुका है। अब यहाँ पर हमारा बोटनेक गला तो रेडी हो चुका है। अब हमें करना क्या है, पीछे एक छोटा सा पैच देना है, तो उसे हमें बकरम में कट करना है। तो हमें साइज पहले निकाल लेना है। तो जैसे नीचे से ढाई इंच की पट्टी छोड़ने के बाद हमें पाँच इंच पर इस तरीके से नेक को कट करना है। तो आप कोई भी साइज या कोई भी मार्क लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे बूंद शेप लगाया है। तो पाँच इंच पर इस तरीके से मार्क कर लेना है हमें बकरम पे। ब्रॉडनेस यहाँ पर हमने ढाई इंच की ली है। अब उसके बाद आप यहाँ पर कोई भी शेप ले सकते हैं। मैंने बूंद शेप लिया है इस तरीके से। और उसके बाद हमें ऊपर के साइड से एक्स्ट्रा एक इंच की मार्जिन देते हुए इसे कट कर लेना है। कटिंग हो जाने के बाद पीछे के साइड में जो हमारा मार्क आया है उसे भी हमें डार्क कर लेना है। तो इस तरीके से हमारा मार्क लग चुका है बकरम पर। अब हमें इसे एक बार कपड़े के साथ सेट करके देखना है कि ये ठीक ठाक से आ रहा है या नहीं। अब इसे हमें एक्स्ट्रा कपड़े में तैयार कर लेना है पहले। तो देखिए एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे, बकरम से थोड़ा बड़ा, साइड से पहले एक स्टिच लगा देंगे। उसके बाद एक्स्ट्रा आधा इंच की मार्जिन छोड़ते हुए बाकी कपड़े को कट कर देंगे। अब जो हमने ये मार्जिन का कपड़ा छोड़ा है इसे भी हमें बकरम के बराबर इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और स्टिच लगा देनी है। इस आसान तरीके से आप कोई भी पैच, कोई भी डिज़ाइन वर्क वाले ब्लाउज के साथ या बोटनेक ब्लाउज के साथ रेडी कर सकते हैं। अब हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें इसका सेंटर लगाना है। तो देखिए बैक पार्ट में पीछे के साइड से हमें सेंटर की मार्किंग करने के बाद उस पर स्टिच लगा देनी है, जिससे कि सीधे साइड में हमें इसका सेंटर मिल जाए। अब हमें पैच को अच्छे से सेट कर लेना है पहले, और उसके बाद जो हमने मार्क किया हुआ था अपने पैच पर उस पर स्टिच लगानी है। स्टिच लगाने के समय आपको ध्यान रखना है कि हमारा सेंटर इधर उधर नहीं जाना चाहिए, नहीं तो हमारी डिज़ाइन एक साइड में बन जाएगी। तो इस तरीके से जो हमने मार्क किया है ना, सिर्फ उसी के ऊपर हमें स्टिच लगानी है। अब यहाँ पर हमारी स्टिच लग चुकी है। उसके बाद अंदर के एक्स्ट्रा कपड़े को दो पॉइंट की मार्जिन छोड़ते हुए रखना है और उसके बाद पूरे कपड़े को निकाल लेना है, जिससे कि हमारा पैच तैयार हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर अंदर के कपड़े को हमने कट कर लिया है। उसके बाद हमें छोटे-छोटे कट लगा देने हैं इस पर, जिससे कि हमारा बकरम आसानी से अंदर की तरफ पलट जाता है। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से कट लगा दिए हमने।
कट लगाने के बाद इस पर हमें एक जमाव सिलाई लगानी है। तो जमाव सिलाई लगाने के लिए करना क्या है, जो हमने अस्तर लिया था अस्तर के साइड से हमें इस तरीके से स्टिच लगानी है, जिससे कि हमारा पूरा एक्स्ट्रा कपड़ा अंदर की तरफ अच्छे से फोल्ड हो जाता है। इस आसान तरीके से आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं और इसके साथ में आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। गाइस, यहाँ पर तो मैंने बूंद शेप दिया है, आप कोई भी शेप लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमारी डिज़ाइन रेडी हो चुकी है। अब हमें इस पर टक्स लगा देने हैं, उसके बाद इसकी कमर की फिनिशिंग दे देनी है। इस तरीके से हमारे बैक पार्ट की डिज़ाइन रेडी हो जाती है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।